अच्छा, जब भी आपके घर में पालक आती है ना तो आप क्या बनाते हैं? आलू पालक, दाल पालक या पालक के पकौड़े, कुछ भी बनाते हो, पर क्या कभी आपने इस तरीके से पालक की मज़ेदार और यूनिक सब्ज़ी बनाकर देखी है? अगर नहीं तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मुंह में घुल जाने वाली इतनी सॉफ्ट कि आपको पनीर की सब्ज़ी भी इसके आगे फीकी लगेगी। सबको बहुत पसंद आने वाली है। जो पालक नहीं खाते हैं ना वो भी किलो किलो पालक अकेले खा जाएंगे जब इस तरीके से एकदम यूनिक चटपटी मज़ेदार palak ki sabji बनाएंगे। बनाना बहुत आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। उसके लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना होगा बिना स्किप करें। तो चलिए फटाफट से बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले एक बंच जितना हमें पालक ले लेना है और उसको दो से तीन बार अच्छे से धोना है। धोने के बाद पत्ते पत्ते तोड़ लेना है, डंठल हमें बिल्कुल अलग कर देना है, मतलब मोटे मोटे डंठल हमें इस जो सब्ज़ी बनाएंगे इसमें हमें ज़रूरत नहीं है। तो बस यहाँ पर इस तरीके से अच्छे से धो करके पत्ते पत्ते हमें इकट्ठा कर लेना है। जो भी ख़राब पालक है वो निकाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर इस तरीके से हमें इसको इकट्ठा कर लेना है और इसको ना एकदम बारीक बारीक अच्छे से कट करने हैं। जितना बढ़िया से आप इसको कट करेंगे ना उतनी बढ़िया ये सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। मोटा मोटा हमें इसको बहुत ज़्यादा कट नहीं करना है। इस तरीके से आराम से आप इसको कट कर लीजिएगा। तो बस यहाँ पे मैंने सारी की सारी पालक को कट कर लिया है। आप चाहें तो कट करने के बाद भी इसको धो सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे। अब हमें इसमें ऐड कर देना है आधा चम्मच जितना नमक। नमक ऐड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसमें, तो हम यहाँ पर नमक ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं, पालक ऑलरेडी बहुत ज़्यादा नमकीन होती है तो हल्का सा नमक ऐड करेंगे और इसको यहाँ पर छोड़ देते हैं। तब तक दूसरी तैयारी करते हैं। तो ग्राइंडिंग जार ले लेना है, उसमें एक बड़े साइज़ का प्याज लेना है और यहाँ पे हमें ले लेना है साथ में थोड़ा सा अदरक। अदरक से बहुत बढ़िया टेस्ट आने वाला है। और उसके साथ ही लेंगे कुछ लहसुन की कलियाँ और यहाँ पर हल्का सा पानी डाल देना है इसमें। और पानी डालने के बाद हमें बना लेना है इसका एक पेस्ट। तो चलिए फटाफट से अब चलते हैं गैस की तरफ। मैंने यहाँ पर कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। उसमें डाल देंगे एक चम्मच जितना ऑयल। ऑयल कम ज़्यादा आप आपके हिसाब से कर सकते हैं। अभी बहुत कम ऑयल में भी ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो सकती है। अब यहाँ पर खड़ी मिर्च डाल देंगे, ज़ीरा डाल देंगे, हींग ज़रूर से डालिएगा। उसके बाद जो हमने लहसुन प्याज वाला पेस्ट बनाकर रखा है उसको डाल देंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि अगर पेस्ट ना डालना हो तो आप यहाँ पर अगर पेस्ट नहीं डालना तो प्याज को बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। बट जब हम ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाते हैं, कोई भी सब्ज़ी हो, उसमें प्याज का या कोई भी आप पेस्ट बनाकर डालते हैं ना तो जो ग्रेवी है ना वो रिच हो जाती है, थिक हो जाती है, है ना। अब यहाँ पर अच्छे से भून रहा है मसाला, साथ ही साथ में मैं यहाँ पे डाल दूँगी आधा चम्मच जितना कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च यहाँ पर ऐड करने से क्या होगा, सब्ज़ी में कलर बहुत बढ़िया आ जाता है। एकदम ऑप्शनल है, मुझे वीडियो भी बनाना था, सब्ज़ी और भी चटक दिखे, इसके लिए मैंने हल्का सा डाल दिया था। आप घर पे बना रहे हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। मसाला भुन रहा है तब तक एक बड़े साइज़ का टमाटर, दो हरी मिर्च को मोटे टुकड़ों में कट करके इसका पेस्ट बना लेना है और इसको भी हमें मसाले में ऐड कर देना है। मैंने इसको यहाँ पर अभी ऐड कर दिया है और अब हमें क्या करना है, फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है और इन सारी चीज़ों को अच्छे से भूनना है। अच्छा, इसको ना हाई फ्लेम पर बिल्कुल नहीं भूनना है। एक तो मसाला आ, क्या है फटाफट से भुन जाएगा, जल भी सकता है ना। और यहाँ पर बढ़िया आराम से भुनने देंगे, थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि ये अच्छे से भुन सके। जितने आराम से ये भुनेगा ना उतनी ही बढ़िया हमारी ग्रेवी बनकर तैयार होती है, सब्ज़ी का टेस्ट ना बढ़ जाता है। तो आप कभी भी कोई भी सब्ज़ी बना रहे हैं आराम से पकने दीजिएगा, जब ख़ास तौर पर आप ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना रहे हैं। जब तक मसाला भुन रहा है ना तो हम क्या करते हैं, इसको ढक करके छोड़ देते हैं, तब तक हम तैयारी कर लेते हैं दूसरी। तो देखिए पालक को हमने नमक लगा कर रखा था तो इसने मॉइस्चर रिलीज़ कर दिया है, गीली गीली हो गई है यहाँ पर पालक, है ना। तो अब हमें क्या करना है, इस तरह से पालक लेना है और इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा ना उसको इस तरीके से निकाल देना है। तो अब आप सोचेंगे कि जो भी पालक में पोषक तत्व होते हैं वो निकल जाएंगे, आयरन निकल जाएगा। हाँ निकल जाएगा, बट इस पानी को क्या करेंगे हम, फेंकेंगे नहीं, इसका यूज़ भी हम आगे सब्जी में करने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए अभी यहाँ पर पालक का सारा पानी निकाल दिया है और यहाँ पर जो हमारा मसाला है ना बहुत अच्छे से भुन गया है। टमाटर, लहसुन, प्याज सारे बढ़िया से भुन गए हैं, ऑयल सेपरेट हो गया है। तो अब हम ऐसे क्या करेंगे, यहाँ पर ऐड कर देंगे मसाले। तो यहाँ पर मैंने लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर, बहुत थोड़ा सा हल्दी पाउडर, यहाँ पे गरम मसाला। अच्छा, अगर आप पैकेट का गरम मसाला यूज़ करते हैं ना वो लास्ट में ऐड कीजिएगा। ये जो होममेड गरम मसाला होता है तीखा होता है, तो उसको मसाले के साथ में ही भुनना बहुत ज़रूरी है। सारी चीज़ों को आपस में हमें बढ़िया से मिक्स कर देना है और यहाँ पे हमें ऐड करना है थोड़ा सा पानी ताकि मसाले अच्छे से फूलेंगे और अच्छे से भुनेंगे। palak ki sabji हम घर सभी बनाते हैं और कई तरीके से बनाते हैं, बट एक बार इस तरीके से ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। एकदम अलग तरीका है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। जो पालक नहीं खाते हैं ना वो भी मांग मांग कर खाने वाले हैं। मसाला भून रहा है तब तक यहाँ पर हम पालक में ऐड कर लेते हैं थोड़े से मसाले। तो यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, ज़ीरा पाउडर, दो चुटकी जितना गरम मसाला। गरम मसाले की जगह आप ज़ीरा पाउडर या काली मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ी सी अजवाइन और चार चम्मच जितना बेसन हमें इसमें ऐड कर देना है। बेसन बहुत ज़्यादा बिल्कुल ऐड मत कीजिएगा, आप ढेर सारा बेसन डाल देंगे ना तो जो हमारे कोफ्ते बनने वाले हैं ना पालक के, हार्ड हो जाएंगे, मुंह में जाते ही नहीं घुलेंगे। इसलिए बेसन उतना ही ऐड करना है जितने की बाइंडिंग हो जाए। ये देखिए आपको बेसन बहुत कम दिख रहा होगा और ज़रूरत लगे तो ही पानी डालिएगा, वरना पालक को दबा दबा कर मिक्स करेंगे तो आराम से इसमें मॉइस्चर जो है वो रिलीज़ होगा और उसी से यहाँ पर डो जैसा बन जाएगा। अब हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगाना है और इस तरीके से कोफ्ते का शेप बना लेना है। अच्छा, लौकी वगैरह के कोफ्ते बनाते हैं तो उनको ऑयल में फ्राई करने वाला है, तो मैंने आपको बताया था बहुत कम ऑयल में बिना फ्राई करे ये सब्ज़ी बनेगी। तो बस कोफ्ते बनाकर मैंने रख लिए और यहाँ पर देखिए मसाले में भी बहुत बढ़िया सा कलर आ गया है। यहाँ पर हमारा मसाला भी अच्छे से भुन गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे ग्रेवी बनाने के लिए ऐड कर देना है पानी। तो जितनी ग्रेवी आपको चाहिए उतना आप पानी ऐड कर दीजिएगा। साथ में यहाँ पे डाल देंगे नमक और यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए मसालों को बढ़िया से भूनना है तो पानी डाल देंगे। अब यहाँ पर एक कटोरी पानी भर करके मैंने यहाँ पे इस तरह से रख दिया है। उसके ऊपर इस तरह से एक जाली रख दी है जो हम दूध वगैरह के ऊपर रख देते हैं और उसके ऊपर ही हमें रख देना है यहाँ पे कोफ्ते। और बस अब यहाँ पर इसको ढक करके सात से आठ मिनट तक हमें अच्छे से पकने देना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। फ्लेम हाई मत रखिएगा, नहीं तो पानी पूरा सूख सकता है और मसाला जल सकता है। सात से आठ मिनट के बाद ये देखिए कितने बढ़िया हमारे कोफ्ते बन करके तैयार हो गए हैं। फॉक से बिल्कुल डालते ही एकदम सॉफ्ट है ना, एकदम सॉफ्ट बढ़िया सा कोफ्ता बनकर तैयार हुआ है। अब हम तो बना रहे हैं इसकी सब्जी, बट आप चाहें तो इसको सॉस के साथ या चटनी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। चाहे तो थोड़ा सा तड़का लगा लीजिए या तो इसको थोड़ा सा फ्राई करके पकोड़े जैसे भी आप इसको इंजॉय कर सकते हैं। एकदम सॉफ्ट मुंह में घुलने वाले कोफ्ते बनकर तैयार हैं। दूसरी तरफ ये देखिए हमारा मसाला जो है ना बहुत बढ़िया से पक चुका है, ऑयल अच्छे से सेपरेट हो चुका है। और जितना बढ़िया मसाला पकता है ना तो सब्ज़ी तो उतनी ही बढ़िया लगती है। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे डाल देना है सारे के सारे कोफ्ते। अगर आप इसको ड्राई रखना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पे बिल्कुल पानी मत डालिएगा, बट मैं इसको हल्का सा ग्रेवी में बनाऊंगी क्योंकि ग्रेवी में ये ज़्यादा टेस्टी लगता है ना। तो उसके लिए हमें यहाँ पे ऐड करना है पानी। उससे पहले यहाँ पे इसको कर देते हैं मिक्स। जो एक कटोरी पानी हमने सेंटर में रखा था वही एक कटोरी पानी मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। आपको कम ज़्यादा पानी करना है तो आप आपके हिसाब से कर सकते हैं। और बस यहाँ पर हमें इसको ढक देना है और एक से दो उबाल आने तक पकाना है। तो लीजिए हमारी एकदम यूनिक, एकदम चटपटी और बहुत ज़्यादा टेस्टी palak ki sabji बनकर यहाँ पर हो गई है तैयार। फटाफट से आप इसको गार्निश कर लीजिएगा। रोटी, पूरी, पराठे, चावल किसी के भी साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगती है। इतनी टेस्टी आप इसको बिना रोटी के भी खा जाएंगे। जिसको भी खिलाएंगे यकीन नहीं होगा कि ये palak ki sabji है और आपसे रेसिपी पूछे बिना तो नहीं जाएंगे। तो खाइए, खिलाइए, मज़े लीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.